नमस्कार दोस्तों, टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ की नई वैकेंसी के साथ आपको इस वीडियो में इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ। तो जो वैकेंसियाँ आई हैं ये टीचिंग स्टाफ में वैकेंसियाँ हैं और यहाँ पे जो डिटेल दी गई है नॉन टीचिंग स्टाफ की वैकेंसियाँ हैं। जो साथी इनको अप्लाई करना चाहता है, जिसको जॉब की ज़रूरत है, वो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। यदि आपका कोई रिलेटिव है जो यहाँ पे अपना फार्म भरना चाहता है, उसके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। और फार्म कैसे भरना है, क्या आपको करना है, पूरी जानकारी आपको दे रहा हूँ। तो दोस्तों, G V M girl college Murthal road Sonipat की ये वैकेंसी है, एम डी यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड है। यहाँ पे ये इनकी कॉन्टैक्ट डिटेल दी गई है, इनकी वेबसाइट है और जो ईमेल आईडी है यहाँ पे दी गई है, ठीक है। और ये principal G V M G C को ये जो at gmail dot com है, ये वहाँ की प्रिंसिपल की ईमेल आईडी है। तो invite application for the following post of assistant professors female only, ठीक है, सिर्फ फीमेल कैटेगरी की जो है ये वैकेंसियाँ हैं टीचिंग स्टाफ में, only on regular basis in self financing course as per the detail given below. यहाँ पे आप वैकेंसियाँ देख सकते हैं, टीचिंग स्टाफ की वैकेंसियाँ हैं, हिंदी, इंग्लिश, पॉलिटिकल साइंस और geography, computer science, home science, mathematics, BCom honours, MCom, physics, biotechnology, chemistry, zoology, physics UG यहाँ पे, ठीक है, हिस्ट्री, म्यूजिक और केमिस्ट्री, ये वैकेंसियाँ यहाँ पे दी गई है। इसके अलावा जो नॉन टीचिंग की वैकेंसियाँ है, clerk, typist, computer operator, accountant, lab और lab attendant, store keeper, electrician और पीएन की वैकेंसियाँ है, माली की वैकेंसियाँ है, चौकीदार की, सफाई कर्मचारी की वैकेंसियाँ है, लाइब्रेरी स्टाफ की वैकेंसियाँ है, ठीक है, restorer, computer operator, peon, gate keeper, यहाँ पे ये सारी वैकेंसियाँ हैं। जो आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको कैसे अप्लाई करना है ये आपको बता देता हूँ। सैलरी नेगोशिएबल है, qualification and other conditions as per post as per M D university Haryana government U G C rules, जो यूनिवर्सिटी के रूल्स रेगुलेशन है उसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे सैलरी दी जाएगी और सिलेक्शन क्राइटेरिया होगा, ठीक है। और जो फॉर्म है वो आपका कॉलेज में उपलब्ध होगा सुबह नौ बजे से शाम को चार बजे तक आप वहाँ पे अपना फार्म जमा करा सकते हैं। Cash payment of R S five hundred D D O, अगर आप कैश जमा कराएंगे तो पाँच सौ रुपये की फ़ीस आपको जमा करानी पड़ेगी और डी डी के साथ करेंगे तो साढ़े पाँच सौ रुपये का डी डी आपका जमा होगा, क्योंकि उस पर एक्स्ट्रा चार्ज लगता है। फॉर टीचिंग पोस्ट, ये जो पाँच सौ रुपये की फ़ीस है ये टीचिंग पोस्ट के लिए है। जो नॉन टीचिंग पोस्ट है उसमें दो सौ रुपये और ढाई सौ रुपये का डी डी लगता है। मतलब कैश जमा कराएंगे तो दो सौ रुपये और डीडी बनवाएंगे तो यहाँ पे ढाई सौ रुपये का आपका डीडी लगेगा नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए।
In favour of principal GVM girls college Sonipat, इनके फेवर में जो है यहाँ पे अगर आप डीडी बनवाते हैं तो इनके फेवर में आपका डीडी बनेगा, ठीक है। तो पूरी डिटेल यहाँ पे दी गई है। 21 दिन के अंदर आपको यहाँ पे जमा करवाना है। 7 जून 2022 को यहाँ पे लास्ट आपकी एप्लीकेशन पहुँच जानी चाहिए। अगर बाई पोस्ट आप करना चाहते हैं तो ये आप वहाँ पर अप्लाई करने के लिए सात जून तक आप अपनी एप्लीकेशन दे सकते हैं। और आप बाई पोस्ट भी करेंगे तो सात जून तक ही आपकी एप्लीकेशन वहाँ पे पहुँच जानी चाहिए। इक्कीस दिन आज ये न्यूज़पेपर में आई है। तो जो साथी अपना अप्लाई करना चाहता है इस पोस्ट के लिए, ये जो भी जो सभी पोस्ट है, यदि आप इनमें अप्लाई करना चाहते हैं अपनी कैटेगरी और अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग, तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। इस तरह की सभी जानकारी आपको यहाँ पे मिलती रहती है दोस्तों। इससे रिलेटेड कोई जानकारी हो तो मेरे आप वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर करिएगा। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है अपना ग्रुप वगैरह का, तो आप मेरा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें भी काफ़ी सारी जानकारी जो है मैं शेयर करता रहता हूँ। धन्यवाद।